Hello student, today we discuss the fifth chapter of history, craft and industries in the colonial period. Crafts and industry in the colonial period. वो पीरियड जिस समय में आप ही के कंट्री के सारे रिसोर्स का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उस पर डिसीजन लेने का अधिकार दूसरे देश का होता है। माने एक देश का रिसोर्स रहेगा लेकिन उसका यूटिलाइज जो है वो दूसरा देश करेगा, यही कॉलोनियल पीरियड कहलाता है। और क्राफ्ट एंड इंडस्ट्री, उस समय में भारत का क्राफ्ट एंड इंडस्ट्री का क्या स्थिति था, इस चैप्टर में हम लोग डिस्कस करेंगे। Thriving Indian textile industry. Indian textile industry जो थी उस समय में काफ़ी संपन्न मानी जाती थी। अगर आपको याद होगा तो औरंगजेब जो था वो लास्ट मुगल एम्पायर हुआ। लास्ट मुगल एम्पायर मतलब कि इफेक्टिव। वैसे तो बहादुर शाह जफर सेकंड को माना जाता है लास्ट मुगल एम्पायर, लेकिन औरंगजेब के बाद जितने भी शासक हुए वे कमजोर होते गए। औरंगजेब जो था वो अंतिम इफेक्टिव राजा हुआ। तो उस समय में भारत का जो इकोनॉमी था वो फ्रांस के इकोनॉमी से, जहाँ पे फ्रेंच रिवॉल्यूशन हुआ, जहाँ पे नए मशीन की अब बनी, वहाँ के वहाँ के इकोनॉमिक से 10 गुना इकोनॉमिक स्थिति भारत का मजबूत था। इस बात को आप समझ सकते हैं। मेरे कहने का मतलब क्या हुआ कि आज के समय में जैसे अमेरिका, चीन काफ़ी डेवलप्ड है भारत की तुलना में, उसी तरह उस समय में जो वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर और डेवलपमेंट था वो इंडिया में था। 10 गुना, मैंने कितना बताया, 10 गुना ज़्यादा डेवलप्ड था फ्रांस से। चलिए और डिस्कस करेंगे industrial revolution and British rule resulted in the decline of the Indian textile industry. Indian textile इस इंडस्ट्री अपने पीक पे था, तो उसके डिक्लाइन का क्या कारण हुआ। और plight of Indian weavers, artisan and craftsman, क्या बाद में जो इंडियन वीवर था, आर्टिसन था, क्राफ्टमैन था, उनकी दुर्दशा का कारण। उसके बाद decline of Indian wootz steel, एक खास तरह का स्टील, हम लोग इसका डिस्कस करेंगे। Okay, before industrial revolution began in England, East India Company bought space bought species spices spices, textile and other goods from India and ex export them England and the European countries, making enormous profit. मैंने बताया अभी आपको कि इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन से पहले इंग्लैंड जो था या ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी जो था वो भारत से बहुत सारे स्पाइसेस, टेक्सटाइल और अदर क्लॉथ गुड्स ये सब ले जा करके वहाँ पे बेचते थे और इनोमरस प्रॉफिट होता था। लेकिन इन रिवॉल्यूशन, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के बाद क्या हुआ, मशीन का आविष्कार हुआ और मशीन से बनने का जो काम हुआ वो इंडियन मार्केट उसमें पीछे रह गए और वहाँ पे ज़्यादा तेजी से बनने लगा। तो अब इंडियन मार्केट में वहाँ के बनाए हुए कपड़ों का बाढ़ सा आ गया। चलिए, excellence of Indian textile. Indian textile की कुछ खासियत थी। किस तरह की खासियत? Their fine quality and excellent design made them highly popular all over the Asia. The European trading company too sold them all over the European where they were much demand. देखिए ये छिंट है, एक खास तरह का डिजाइन कपड़ों पे, वो पूरे एशिया में और यूरोपियन में। यहाँ पे मुस्लिन, अगर हम टर्म करेंगे तो मुस्लिन, चूंकि मुस्लिम टर्म आया है मौसूल इन इराक से, तो मुस्लिन का मतलब होता है मलमल। तो इंडिया खासकर ढाका, ढाका का मलमल उस समय में इतना ज़्यादा लोकप्रिय हुआ करता था कि एक पूरी साड़ी को माचिस में भर के दे दिया था, इतना फाइन वर्क होता था। तो ढाका का मलमल जो है वो विश्व प्रसिद्ध हुआ करता था। आप जानते हैं ढाका अभी बांग्लादेश में है। Muslin from Indian become world famous for its fine texture. Printed cotton cloth from India was called chint, and the word chint is derived from the Hindi word chint, meaning the cloth with the design of the small and colorful flowers. ये छिंट का उदाहरण है, आप देखते हैं। और छिंट जो है वो इंडिया का एक खास तरह का डिजाइन था उस समय में। डोमिनेशन ऑफ इंडियन टेक्सटाइल, देखिए इंडियन टेक्सटाइल जो था वो चाहे छिंट हो, सिल्क हो, ऊल हो, इस सब में काफ़ी डोमिनेंट था दूसरे के तुलना में। The British government try to protect their local textile industry by banning the use of chint on printed cotton from India, but still the Indian cotton textile were in great demand due to their fine design and कि एक बार क्या हुआ कि ब्रिटिश के लोगों ने इन छिंट को बंद कर दिया, लेकिन इतना ज़्यादा मांग था कि लोग उसके मांग, मांग के कारण फिर से उनको वो खोलना पड़ा बाजार। उसके बाद क्या है कि a serve below the Indian textile. देखिए स्टीम इंजन के इन्वेंशन के बाद जेम्स वाट और, और रिचर्ड आर्कराइट के बाद, उसके बाद क्या हुआ कि what invention of water farming spinning jenny माने चरखा, इसके इस्तेमाल होने के बाद जो बिनने का काम था इंग्लैंड में, वो एकदम हाई क्वालिटी में होने लगा। तो इंडिया की तुलना में ज़्यादा प्रोडक्शन उधर होने लगा। वो मशीन से काम करते थे और उनके द्वारा बना हुआ सामान जो था वो सस्ता होता था और बहुत ज़्यादा मात्रा में बनता था। तो यहाँ पे भारतीय अर्थव्यवस्था जो है वो अब उससे पीछे हो रही है। Moreover when Indian textile were imported to Britain, जब इंपोर्ट किया जाता था, Indian textile were imported to Britain, a very heavy custom duty was imposed on to create unfavourable condition for the Indian textile goods. क्या किया जाता था कि वो ब्रिटेन में इतना ज़्यादा वो टैक्स उस पर डाल देते थे कि यहाँ से जो कपड़ा जाता था इतना ज़्यादा महँगा हो जाता था पहुँचने के बाद ब्रिटेन में कि लोग उसको नहीं खरीद पाते। तो इसका दुष्प्रभाव क्या हुआ कि British machine made cotton textile capture the market of Europe, America, Africa and displacing the traditional domination of Indian textile. जहाँ पे इंडियन का कब्जा था, अब वहाँ पे क्या हो गया, ब्रिटेन, ब्रिटिश का कब्जा हो गया और अमेरिका, अफ्रीका, इन सब में, यूरोप में भारतीय मार्केट जमा हुआ था। लेकिन कुछ इस तरह के बदलाव हुए, इस तरह के नए मशीन का आविष्कार हुआ कि भारतीय मार्केट जो है वो इनसे पीछे रह गया। In next video we discuss about ruin in the Indian weaver. और अभी आपको क्या करना है, रिवीजन करना है आपके प्रीवियस जो चैप्टर हम लोगों ने कंप्लीट किया, एमसीक्यू टाइप का क्वेश्चन रहना है। जैसा आप एक एग्जाम दिए हैं, बस क्वेश्चन की संख्या 40 होगी तो उसका रिवीजन करना है। फिल इन दी ब्लैंक्स भी रहेगा तो उसके लिए भी आपको जो है वो, उम, 4 ऑप्शन मिलेंगे, उसमें से एक टिक करना है। Okay, in next video we discuss about, um, more things about this chapter and also question answer of this chapter. Okay, thank you, thank you very.